ये हुआ जो है डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए नर्सेस आपकी जान बचाने के लिए आए और आप ने उन्पे पत्तर बर्सा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वा, वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां, किस और भाग रहे हो, जिंदकी के और भाग रहे हैं या मौट के और भाग रहे हो अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सड़कों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बात समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते है कि परिवार गुजर जाने से बेतर है कि ये बिना खाए पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लगड़ा है कि वाकई में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी पहली जा रही है अगर आपके अक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के रियाक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके अक्शनिस से नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वायरिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खतम हो गया लेकिन इन चंदोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वरवाब बड़े भादुर वाब कि इतने भादुर इतने तकत वरवाब कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उत्ती अर्ती उठाओगे इतना जिगर है आपके क्यों आप यमराज और मलकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते है पढ़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसकी भी दो ही है एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे है अब भी साइट करों ऐसी ही ताजातरीन खबरों से अपडेट रहने है आप हमें यूट्यूब, फेस्बूप, इंस्टाग्राम और ट्वीटर पे सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो करना ना भूलें